तो आपके काम आसान करने के लिए मैं लेके आया हूँ सेवन ai tools. जी हाँ दोस्तों, अगर आप टीचर हो, स्टूडेंट हो या कंप्यूटर ऑपरेटर हो, आप जो कोई भी हो, बेसिकली इन AI tool की जानकारी आपको रखनी चाहिए। आइए जानते हैं कौन से है ये seven AI tools, AI artificialintelligence tools. मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ complete technology पे। Let's begin. Tool number one में मैं जो टूल आपको बताने वाला हूँ ये सबके काम में आ सकता है। ये है बेसिकली एक इमेज इन्हांसर। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास आपकी कोई पुरानी इमेज है जो आपने पुराने फ़ोन से खींची हुई इमेज है वो ब्लर है काफ़ी, तो उसे आप इन्हांस कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है। इनपुट में आप देख सकते हैं इमेज कितनी ब्लर थी। अब यहाँ पे आउटपुट में देखिए ये डीएसएलआर से इमेज खींची ऐसा लग रहा है, इतना इन्हांस करके देता है। तो इस इन्हांसर को आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। इसके लिए लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है, replicate.com, इस पे जाकर आप ये इन्हांसर यूज कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिए आपकी इमेज अगर आपको इन्हांस करना है तो। टूल नंबर टू ये है एडोबी की तरफ से, जिसकी मदद से आप अपने वॉइस में अगर बैकग्राउंड नॉइज है तो वो रिमूव कर सकते हैं, इको साउंड है तो वो भी आप रिमूव कर सकते हैं। साथ ही में आप अपने आवाज़ को स्टूडियो में जैसे रिकॉर्ड होता है ना उस तरह का आप बना सकते हैं। आपने कहीं पे भी रिकॉर्ड किया रहेगा नो प्रॉब्लम, स्टूडियो में नहीं किया, आपने घर में रिकॉर्ड किया है, लेकिन उसमें ऐसे इफेक्ट आप ऐड कर सकते हैं इस एडोबी पॉडकास्ट की मदद से, जिससे वो लगेगा कि भाई आपने स्टूडियो में ऑडियो को यहाँ पे रिकॉर्ड किया है। साथ ही में आप यहाँ पे माइक का डिस्टेंस भी सेट कर सकते हैं। अगर आप कोई पॉडकास्ट रिकॉर्ड करो तो कितना डिस्टेंस माइक का रखना चाहिए, ये सारी चीज़ें करने के लिए AI tool आपको हेल्प करता है, जो कि है एडोबी पॉडकास्ट। तो जरूर ट्राई कीजिए। अब बढ़ते हैं टूल नंबर थ्री की तरफ। टूल नंबर थ्री, ये टूल काफी इंटरेस्टिंग है। किसी भी टू डी इमेज को यहाँ पे थ्री डी में जनरेट करके देता है एनिमेशन के साथ। कैसे मैं आपको दिखाना चाहूंगा। इस टूल को आप विजिट करने के बाद अपलोड बटन पे क्लिक कीजिए। अपलोड में जाकर आप अपना कोई भी एक इमेज सेलेक्ट कर लीजिए, नॉर्मल टू डी वाला। मैंने एक मेरा यहाँ पे फोटो सेलेक्ट कर लिया है। कुछ ही सेकेंड में ये फोटो अपलोड हो जाएगा और आप देख सकते हैं ये यहाँ पे एनिमेटेड थ्री डी हो रहा है। क्या बात है, क्या मस्त लग रहा है, राइट। <laughs> ये फोटो आप देख सकते हैं यहाँ पे। आप अपने फोटो के साथ जरूर ट्राई कीजिए। ये है लियापिक्स नाम की एक वेबसाइट, लियापिक्स डॉट कॉम। ये टूल उनकी तरफ से लियापिक्स कन्वर्टर, तो जरूर ट्राई कीजिए। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है। टूल नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं। टूल नंबर फोर में जो AI tool है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी पावरफुल है, जिसकी मदद से आप पूरा पूरा वेबसाइट यहाँ पे डिजाइन कर सकते हैं। जी हाँ, वेबसाइट बनाने के लिए भी AI artificialintelligence आ चुका है। तो कैसे, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इस टूल को विजिट करने के लिए framer.ai या framer.com आप टाइप करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहां पे आपको अपना प्रॉम्प्ट टाइप करना है, यहाँ पे कमांड देना है बेसिकली कि भाई आपको किस तरह की वेबसाइट चाहिए। तो मैंने एक कमांड यहाँ पे दे दी है, आप पढ़ सकते हैं इसे, create website of product information Which has home tab, about us, contact us, FAQs and sign in sign up button या sign in sign up options रहने चाहिए। तो ये स्टार्ट विथ एआई पे मैं क्लिक करूंगा। एक प्रॉम्प्ट आपको एंटर करना है। प्रॉम्प्ट एंटर करने के बाद स्टार्ट विथ एआई, आपको जैसे वेबसाइट चाहिए वैसे ही यहाँ पे प्रॉम्प्ट एंटर करो। तो जैसे ही स्टार्ट विथ एआई मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पे कुछ ही सेकेंड्स के अंदर लाइक वन टू टेन आप काउंट करो and now you will have complete website design here, right. अब जैसे मैंने डिज़ाइन यहाँ पे आया है ना, हमेशा यही आएगा। आपके केस में ऐसा नहीं, आपने सेम भी प्रॉम्प्ट टाइप किया तो अलग आएगा, क्योंकि ए आई बेसिकली हर टाइम आपको अलग अलग, एवरी टाइम आपको अलग अलग रिजल्ट देगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इंटरेस्टिंग है ना। ओके, और इसे डायरेक्टली आप पब्लिश भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए पब्लिश बटन दिया है, यहाँ पे उनके वेबसाइट के जरिए पब्लिश होगा, मतलब यहाँ पे उनका डोमेन रहेगा, बस आपका यहाँ पे ऐड हो जाएगा। जैसे यहाँ पे प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन वेबसाइट और डॉट फ्रेमर डॉट ए आई, यहाँ पे आप अपना नाम भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास डोमेन है तो you can assign this website to that domain. और यहाँ पे मैं राइट साइड में दिखाऊँ इसका व्यू, ये तो, अ, डेस्कटॉप पे कैसे दिखाई देगा, फिर टैबलेट पे कैसे दिखाई देगा और मोबाइल पे भी वेबसाइट कैसे दिखाई देगा। प्रॉपर यहाँ पे वेबसाइट का डिज़ाइन आपको मिल जाएगा कि भाई किसके ऊपर कैसे दिखाई देगा, पूरा कंपेटेबल रहेगा कि भाई हाँ डेस्कटॉप के ऊपर अलग तरीके से दिखाई देगा, मोबाइल के ऊपर अलग तरीके से दिखाई देगा। एंड पूरा का पूरा रिस्पॉन्सिव वेबसाइट यहाँ पे जनरेट करके देता है, पूरा कोड यहाँ पे जनरेट करके देता है। You don't need to type any single code. जी हाँ दोस्तों, ऐसे भी AI tool आ रहे हैं जहाँ पे अभी आपको कोड की जरूरत नहीं है। एंड एक्सप्लोर कीजिए इस टूल को, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर। मैंने तो बस आपको एक प्रॉम्प्ट टाइप करके दिखाई AI tool में। जाकर अभी के अभी फ्रेमर डॉट ए आई या फ्रेमर डॉट कॉम पे जाकर विजिट कीजिए और चेक कीजिए इस टूल को अभी के अभी। अब टूल नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। टूल नंबर फाइव है एडोबी की तरफ से। फिर से एक एडोबी की तरफ से टूल है, इसके ऊपर मैंने डेडिकेटेड ऑलरेडी वीडियो बनाया, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि भाई आप यहाँ पे इमेजेस तैयार कर सकते हैं बस एक कमांड देके। जी हाँ, आपको जो इमेज चाहिए वो आप यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं। बहुत सारी बार क्या होता है कि हमें एक इमेज चाहिए, अब गूगल पे सर्च करते हैं, लेकिन वो इमेज वैसे नहीं मिलती जैसे हमें चाहिए, क्योंकि गूगल क्या करता है, किसी ब्लॉग में से, किसी वेबसाइट में से इमेज उठा के देता है, और बहुत सारी बार तो उन वेबसाइट के इमेजेस के ऊपर एक इमेज का लोगो रहता है बेसिकली, राइट, एक लोगो रहता है, एक वाटरमार्क रहता है, तो वो वाटरमार्क वगैरह की वजह से हम उसे यूज़ नहीं कर सकते। तो यहाँ पे इसे आप यूज़ कर सकते हैं आसानी से, लेकिन उसके लिए करना क्या है, एडोबी का ये फायरफ्लाई वाला जो टूल है वो आपको विजिट करना पड़ेगा। ये AI tool मैंने यहाँ पे विजिट किया, उसके बाद यहाँ पे एक्सप्लोर बेटा पे क्लिक कीजिए। जैसे आप एक्सप्लोर बेटा पे क्लिक करोगे, ट्राई दिस आउट नाम से आपके सामने बहुत सारे टूल आएंगे। टेक्स्ट टू इमेज है, जनरेटिव फील है, टेक्स्ट इफेक्ट्स है। मतलब टेक्स्ट टू इमेज से इमेज तैयार कर लो, उस इमेज में एक लोगो आ जाता है भाई कि ये AI जनरेटेड इमेज है एडोबी फायरफ्लाई की तरफ से और कमर्शियल यूज़ के लिए अलाउ नहीं है, तो वो लोगो आप जनरेटिव फील से हटा सकते हैं, राइट। तो ये जनरेटिव फील भी इन्होंने दिया और इसे कैसे इस्तेमाल करना है इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो है। एनीवे, फिर भी मैं यहाँ पे जनरेट करके दिखाता हूँ एक इमेज आपको। एक इमेज जनरेट क्लिक करके दिखाऊंगा। जनरेट पे मैंने क्लिक किया है, यहाँ पे मैं प्रॉम्प्ट टाइप करूंगा, show city on the moon include roads trees and building. इतना ही छोटा सा प्रॉम्प्ट टाइप किया, आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं, आपको जो इमेज चाहिए, राइट। एग्जाम्पल के लिए मैंने टाइप किया, जनरेट बटन पे मैं क्लिक करूंगा गाइज, Now let's have look this, 3 2 1 and boom, look at here guys, within 3 to 5 seconds ये आ जाता है और यहाँ पे इमेज आपको मिल रही है, आर्ट मिल रहा है। Basically it is not realistic, but यहाँ पे मून है, बिल्डिंग है, ट्री है, रोड है, जो मैंने कहा था बेसिकली वो सारी चीज़ें हैं। तो मैं फोटो के फॉर्म में इसे देखना चाहता हूँ तो मैं फोटो पे क्लिक करूँगा। इसको मैं स्क्वायर की जगह मैं चाहता हूँ इसको मैं वाइड स्क्रीन में देखूँ, तो ये सिक्सटीन बाय नाइन स्क्रीन में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। So now look at here guys, ये एक रियलिस्टिक इमेज यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। इसे क्लिक कीजिए and now look at here, moon भी आ रहा है, उसमें सिटी बिल्डिंग्स भी आ रही है, ट्रीज भी आ रहे हैं, रोड भी आ रहा है, सब कुछ आ रहा है। And here it is download button भी आ रहा है, डाउनलोड कीजिए। इसमें हालांकि एक लोगो आ जाता है, I am going to show you, दिखा देता हूँ मैं। बेसिकली एक लोगो यानी वाटरमार्क आ जाता है कि भाई ये कमर्शियल यूज़ के लिए नहीं, बट ये वाटरमार्क आप जनरेटिव फील के जरिए हटा सकते हो और इसके लिए डेडिकेटेड वीडियो बनाया था, वो आई बटन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप देख लेना। Let me open this image. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा का पूरा मून यहाँ पे आ चुका है, उसमें बिल्डिंग्स, यहाँ पे ट्री, रोड और यहाँ पे वाटरमार्क भी आया है। वाटरमार्क आप हटा सकते हैं जनरेटिव फील की मदद से। तो इंटरेस्टिंग है ना, तो ये ज़रूर ट्राई कीजिए। और इसमें तो मैं बहुत कुछ करता हूँ, तो ज़रूर आप कुछ ना कुछ नए प्रॉम्प्ट टाइप करके कुछ नया जनरेट करके देख लीजिए। अब आगे के टूल की तरफ बढ़ते हैं। टूल नंबर 6 ये है one twenty three apps dot com. जी हाँ, इसमें आपको ढेर सारे टूल मिलने वाले हैं जिनकी मदद से आप यहाँ पे अपना काम आसान कर सकते हैं। जैसे आपको वीडियो को एडिट करना है तो वीडियो एडिटर मिलेगा, स्क्रीन रिकॉर्डर मिलेगा, मर्ज वीडियो मिलेगा, ढेर सारे ट्रिम वीडियो मिलेगा, add image to video, add text to video, ढेर सारे टूल आपको एक जगह पे एक पर्टिकुलर वेबसाइट पे मिलने वाले हैं। उसी के साथ ऑडियो टूल आपको मिलेंगे। ऑडियो को ट्रिम करना है, चेंज वॉल्यूम करना है, चेंज स्पीड करना है ऑडियो का, लाइक फास्ट बोलना है, फास्ट आपको ऑडियो फास्ट करना है, जैसे मैं फटाफट फटाफट बोल रहा हूँ तो ऐसा कुछ आपको करना है तो चेंज स्पीड यहाँ पे दिया है, ढेर सारे आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं क्या क्या टूल यहाँ पे मिल रहे हैं। उसके साथ पीडीएफ को स्प्लिट करना है, मर्ज करना है, कंप्रेस करना है, एंड ये सारे के सारे फ्री है। बेसिकली इसके ऊपर एड्स आती है बट ये सारे के सारे फ्री है। एडवर्टाइज भाई बेसिकली क्लिक करते हैं एडवर्टाइज आएगा तभी तो ये फ्री देंगे, राइट बेसिकली। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ढेर सारे converters, PDF tools, then audio tools and video tools आपको मिल रहे हैं इन one twenty three apps dot com के ऊपर। तो जरूर ट्राई कीजिए दोस्तों इस टूल को भी। It was tool number 6। Now let's go to the tool number 7। And ये एआई का काफ़ी इंटरेस्टिंग टूल है। अगर आपने कोई भी वीडियो शूट किया है तो उस वीडियो को आप यहाँ पे जैसे ड्रोन से शूट किया ऐसे कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर उसे आप कन्वर्ट कर सकते हैं पैनोरामा व्यू में। तो अलग-अलग व्यू यहाँ पे मिलते हैं। बस आपको लूमा लैब्स डॉट ए आई इस पर्टिकुलर AI tool पे जाना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑलरेडी इन्होंने वीडियो दी, इसके डेमो भी देख सकते हैं। मैं आपको एक डेमो दिखा देता हूँ।
जैसे ये वीडियो आपको दिखाई दे रहा है इस तरह का, अभी आप देख सकते हैं ये नॉर्मली कैमरे से शूट किया, लेकिन ये ड्रोन से शूट किया ऐसा फील हो जाता है। साथ ही में यहाँ पे मैं इसको जैसे गूगल में हम इमेज को ड्रैग करके ये करते हैं ना, वैसे इस पर क्लिक कर सकता हूँ। ये देखिए यहाँ पे इसको, इस व्यू को मैं ऐसा ड्रैग करके देख सकता हूँ पूरा का पूरा स्टेबल, राइट। ये 360 एंगल में आप देख सकते हैं और साथ ही में यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको इस तरह से भी, राइट। इस छोटे फॉर्मेट में आप इसे भी इस तरह से वीडियो को आप रोटेट कर सकते हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग टूल है आपका। जो भी वीडियो है लूमा लैब्स डॉट ए आई पे अपलोड करके देखिए, ये काफ़ी अच्छी तरह से कन्वर्ट करके देता है जैसे ड्रोन से शूट किया है। तो ये थे सेवन इंटरेस्टिंग AI tools जो आपका काम आसान करने वाले हैं। तो अच्छे लगे तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। साथ ही में अगर आप अपने लाइफ में कुछ करना चाहते हैं, कुछ स्किल सीख के डेफिनेटली अपने लाइफ को ग्रो करना चाहते तो हम आपको वेलकम कर रहे हैं हमारे एप्लीकेशन के ऊपर, जहाँ पे ढेर सारे स्किल्स आप कम प्राइस में सीख सकते हैं। एप्लीकेशन के लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिए, जहाँ पे I S O certificate के साथ बहुत ही कम प्राइस में आपको course in app video download के साथ मिलेंगे। जरूर चेकआउट कीजिए हमारा स्किल कोर्स एप्लीकेशन, डिस्क्रिप्शन में ऐप की लिंक दी है। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट, साथ ही में सब्सक्राइब आपने सब कुछ किया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट AI tools के अंदर। मतलब मैं यहाँ पे एवरी मंथ एक ना एक वीडियो ऐसा लाऊंगा जिसमें AI tool, क्योंकि बहुत सारे हज़ारों AI tool लॉन्च हो रहे हैं दोस्तों। एवरी वीक आप देखेंगे तो हज़ारों टूल्स AI tools यहाँ पे लॉन्च हो रहे हैं। उनमें से कुछ गिने चुने टूल्स मैं आपके लिए लेके आऊँगा जो आपके काम के रहेंगे। सो बने रहिए चैनल के ऊपर। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Bye bye.